हेलो दोस्तों, welcome to the channel. Chalo learn karte hai और मेरा नाम है मनीषा। आज हम लोग ambulance की drawing बनाना सीखेंगे। ओके, तो सबसे पहले देखिए मैंने स्केल लिया और स्केल से एक सीधी लाइन खींची। ठीक है, ये हमने खींचा इस तरह से। अब मैं क्या करूँगी, एक स्लेंटिंग लाइन खींचना हमें, तिरछा लाइन ऊपर से नीचे, ये इस तरह। एक और स्लेंटिंग लाइन हम लोग खींचेंगे, एक और तिरछी लाइन खींचेंगे ऊपर से नीचे इस तरह। ठीक है, ये छोटी लाइन होगी, तिरछी लाइन छोटी लाइन होगी। अब हम इस तरह से खींचेंगे। ये हम लोग शेप बना रहे हैं किसका, एम्बुलेंस का। ओके, उसके बाद इस तरह से व्हील निकालने के लिए हाफ सर्कल इस तरह बनाते जाएंगे। फिर दूसरी तरफ भी हमारा हाफ सर्कल। अब हम एक सर्कल लेंगे इसके पहिए बनाने के लिए। ये दूसरा सर्कल इस तरह से। अब मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, ये इस तरह से। इसमें हम लोग रेड कलर बाद में फील करेंगे। यहाँ मेरी थोड़ी सी लाइन पतली हो गई है, इसे मैं ठीक करूँगी बाद में। स्केल लिया है तो चलिए मैं ये भी काम कर लेती हूँ। ऊपर भी हम लोग इस तरह से लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, अब इस लाइन को मैं मिटा करके इसे थोड़ा सा इक्वल शेप में लाना है, जैसे हमारा आगे की ओर लाइन है सेम वैसे ही ये हो गया। और अब हम इसके जो दरवाजे हैं वो बनाएंगे और एक विंडो बनाएंगे। लेकिन हम क्या करेंगे कि देखिए हमने एक रेक्टेंगल टाइप का लिया है, उसे हम एक साथ खींचेंगे। देखिए रेक्टेंगल इस तरह से लेना है, इस तरह से खींच लेंगे। लेकिन ये देखिए आगे की लाइन हमें तिरछी रखनी है। अब ये देखिए जो शीशे का जो इफेक्ट होता है ना ट्रांसपेरेंट, वो सब दिखाने के लिए ये मैंने लाइन ड्रॉ किया है रेक्टेंगल टाइप का। फिर ये एक सीधी लाइन, फिर ऊपर में एक सीधी लाइन। इसे हमें वाइट छोड़ देना है बीच में, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी।
अब देखिए मैंने बीच से पार्ट कर दिया एक लाइन खींच करके, ठीक है। अब ये हमारे एम्बुलेंस का जो डोर होता है, मेन दरवाज़ा, वो बन जाएगा, जहाँ ड्राइवर की सीट रहती है वो ये इस तरह हम बना देंगे। ओके,
और जहरावा तो इसकी प्रेगनेंसी से मर गई।
अब यहाँ मैं बीच में इरेज करके मिटा करके विंडो बना रही हूँ, ठीक है।
कैसे मरी?
एक तो हो गया डोर और एक हो गया विंडो, ये हमारा इस तरह से। अब जहाँ जहाँ हमें लगेगा वहाँ हम सुधार लेंगे। जैसे ये देखिए, ये मैं लाइन सीधी ड्रॉ करके इसे इरेज कर दूंगी और फिर इस तरह से ये देखिए इस तरह से हम कर लेंगे। जहाँ जहाँ कुछ कमी नजर आएगी उसे हम हटाते जाएंगे, इरेज करके फिर सुधार लेंगे। ओके, ये देखिए मैंने रेक्टेंगल शेप इसलिए बनाया था कि एक ही साथ काम हो जाए। ये मिरर का इफेक्ट जो मैंने दिया है वो इक्वली आए। और ये व्हील के पहिए के में अंदर के जो गोल पार्ट होते हैं उसे मैं बना रही हूँ। ओके, ये फिर मैंने अब मुझे बनाना है प्लस का साइन, जो कि एम्बुलेंस का साइन रहता है, डॉक्टर का जो साइन रहता है ना प्लस का, बस उससे मैं ड्रॉ कर रही हूँ। इस तरह से हम लोग ड्रॉ करेंगे। अब देखिए हम दोनों पहियों के बीच एक सीधी लाइन, मतलब देख लेंगे कि सीधी दिशा में है कि नहीं। और ये जो मार्जिन है वो हम थोड़ा सा हमें कम रखना है, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया है तो हम इसे इरेज करके मार्जिन कम कर देंगे।
अब ये हो गया है। अब हम आउटलाइन करेंगे। पूरे ambulance में हमें आउटलाइन कर लेना है। ओके, ब्लैक पेन से। ऊपर में जो सायरन की लाइट बनी होती है, जिससे सायरन बजता है, उसकी पिक्चर हम बना लेंगे। अब आउटलाइन करने के बाद हम पूरे में कलर कर लेंगे। सॉरी, मैं उस वक्त कैमरा मेरा ऑफ था, मुझे पता नहीं चला था। ये देखिए, ये मैंने ब्लू कलर इसमें डाला है। ये जो मैंने डिज़ाइन बनाया है, डिज़ाइन ने जो इफेक्ट डाला है शीशे का, उसे छोड़ करके हमें ब्लू कलर डाल देना है और बाकी में वाइट कलर, जैसा कि आप देख रहे हैं वाइट कलर है। और ये साइड साइड से रेड कलर, उसमें भी रेड कलर साइड से थोड़ा, ये मैंने हेडलाइट में येलो दे दिया है। ये सायरन में भी मैंने रेड दे दिया है। तो बड़ी ही सावधानी से हमें लगाना है। और यहाँ मैंने वाइट कलर पूरे में लगा दिया है। ओके, और ambulance का जो पहिया है ये, इसमें मैंने ग्रे कलर लगाया है। ब्लैक में मैंने वाइट मिला करके पूरे में ग्रे लगा दिया और फिर बीच में मैंने डार्क ब्लैक लगा दिया। ओके, ये बीच में डार्क ब्लैक है। सेम ऐसे ही मैंने इस वाले में किया है। ठीक है, ग्रे कलर और बीच में black colour, grey colour white में ब्लैक मिलाकर मैंने डाला है। ठीक है, और इस तरह से हमारा ambulance तैयार है। ये देखिए, मैंने वाइट कलर इसमें डाला है, जैसा मैंने कहा था इसे छोड़कर ब्लू कलर लगाना है। ठीक है, इसमें मैंने लगा दिया ब्लू कलर। ठीक है, यहाँ वाइट, ओके वाइट, यहाँ भी वाइट, इस तरह पूरे में वाइट भी वाइट कलर लगा देंगे। और ये हमारा ambulance रेडी है। तो वीडियो को मेरे लाइक कर लीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, कि जो कि रेड कलर में बटन दिया है उसे आपको प्रेस करना है। मैं ऐसी ही वीडियोस कभी पढ़ाई से रिलेटेड, कभी ड्राइंग से रिलेटेड बच्चों के लिए लाती रहती हूँ। ओके, फिर thank you for watching.